Good morning student. आज हम लोग पढ़ेंगे Moral Science. Moral Science में हम लोग आज पढ़ेंगे चैप्टर 4। तो आइए देखते हैं कि चैप्टर 4 में हमारा क्या है। चैप्टर 4 का चैप्टर नेम है keeping clean. Keeping clean means साफ रखना, ठीक है। Ashu is a little boy. Ashu एक छोटा लड़का है। He does not wash his hand. वह अपने हाथ नहीं धोता है। He does not brush his teeth. वह अपने दांत को ब्रश नहीं करता है। He does not comb his hair. वह अपने बाल नहीं झाड़ता है। It looks like a crow's nest. यह बिल्कुल कौवे के घोंसले की तरह दिखता है। आंसू का बाल, अ, वह कभी नहीं झाड़ता है, जिसके कारण वह बिल्कुल कौवे के घोंसले की तरह दिखता है। He does not bath every day. वह प्रतिदिन नहीं नहाता है। He wears dirty clothes. वह गंदे कपड़े पहनता है। He bites his nails. Student, यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिएगा, आंसू जो है वह एक छोटा लड़का है, इसके बारे में बताया गया है। तो यहाँ पे ही के बाद नेवर होगा, यहाँ पे नेवर छूट गया है तो आप लोग इसमें ऐड कर लीजिएगा। He never bites his nails. वह अपने नाखून कभी नहीं काटता है। One day Ashu's classmate Ruchi invited all the children except Ashu to her birthday party. एक दिन आंसू की क्लासमेट रुचि आंसू को छोड़कर बाकी सभी बच्चों को अपने बर्थडे पार्टी के लिए इनवाइट करती है। आंसू फेल्ट वेरी सैड। तो आंसू बहुत उदास महसूस किया। His mother found him crying in his room. तो उसकी माँ उसे, अ, जोर से, अ, चिल्लाते हुए अपने रूम में पाती है, पाई। What's the matter Ashu, she asked. तो वह पूछी कि क्या बात है Ashu. Ruchi has not invited me to her birthday party, said Ashu. तो आंसू कहता है कि रुचि ने उसे अपने बर्थडे पार्टी में इनवाइट नहीं किया है। Look how dirty you are. देखो तुम कैसे गंदे लग रहे हो। You must brush your teeth. तुम्हें हमेशा तुम्हें अपने दांतों को ब्रश करना चाहिए। कॉम्ब your hair, बाल झाड़ना चाहिए, बालों को कॉम्ब करना चाहिए। एंड बाथ एवरी डे, और प्रतिदिन नहाना चाहिए। You will have many friends then, said his mother. तो तब तुम्हारे बहुत सारे मित्र होंगे, उसकी माँ कहती है। आंसू रियलाइज्ड हिज मिस्टेक, तो आंसू अपनी गलती महसूस किया। आंसू ने अपनी गलती को महसूस किया। From that day he started keeping himself clean, और उस दिन से वह अपने आप को साफ रखना शुरू कर दिया। Now Ashu has lots of friends, अब आंसू के बहुत सारे मित्र हैं। He is very happy, वह बहुत खुश है। तो इस तरह से हम लोगों को अपने आप को हमेशा साफ रखना चाहिए, जिससे कि हमारा शरीर स्वस्थ रहे और स्वच्छ रहे और दूसरों को भी अच्छा लगे देखने में, दूसरे लोग हमें ज़्यादा से ज़्यादा पसंद करें, पसंद करें। और जब हम अपने शरीर को साफ रखते हैं तो हमारा शरीर बीमारियों से भी दूर रहता है। तो इसीलिए हमें अपने शरीर को हमेशा साफ रखना चाहिए। ठीक है स्टूडेंट्स, मैंने आपको ये स्टोरी पढ़ाया। अब आप इस स्टोरी को अपने घर पे रीडिंग कीजिएगा, इसे अच्छे से पढ़िएगा और आगे का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। Okay student, thank you.